Hello friends, about Hindi के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है संतोष बुड़ाकोटी। मैं एक जीमेल की टिप्स एंड ट्रिक्स की सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें सबसे पहले जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो मैं उसमें बताने जा रहा हूँ कि कैसे हम जीमेल में किसी कॉरस्पॉन्डेंस को Quickly एंड Easily फाइंड कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। कई बार क्या होता है कि बहुत पहले, एक साल पहले या छः महीने पहले अगर किसी ने हमें कोई मेल किया है या हमने किसी को मेल किया है तो हम उसको फाइंड नहीं कर पाते हैं। बहुत सारी मेल होने के कारण कई बार ऐसा होता है कि हम उसको फाइंड नहीं कर पाते हैं। इसके साथ साथ कई बार जब हम किसी को मेल करते हैं तो वो लोग भी इसको फाइंड नहीं कर पाते हैं और हमें ये मेल दोबारा भेजनी पड़ती है। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से हम उस मेल को फाइंड कर सकते हैं Easily, और इसके साथ साथ में हम कैसे इसके साथ में जितनी भी सारी वो मेल स्पेसिफिक ईमेल आईडी से आ रखी है उसके लिए एक लेवल क्रिएट करते हैं। तो आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे ये नेटफॉर्म्स डील्स है, ये जो आ, मेल प्रमोशनल मेल आती रहती है, इससे जितनी भी मेल्स आ रखी है उनको कैसे हम किसी भी कॉरस्पॉन्डेंस को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर मैं एक ईमेल में जाऊंगा, ईमेल में ईमेल को ओपन करते ही यहाँ पे अगर हम ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे एक ईमेल है नेटफॉर्म्स, नेटफॉर्म्स डील। नेटफॉर्म्स डील में हम जैसे ही जाते हैं यहाँ पे क्या होता है, एक छोटी सी विंडो ओपन हो जाती है कॉन्टैक्ट की, और यहाँ पे नेटफॉर्म्स डील का ईमेल आईडी हमें शो हो जाता है। यहाँ पे हम चाहे तो इनको अपने फ्रेंड सर्कल में ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ हमें अगर इसको ऐड करना है तो ऐड कॉन्टैक्ट में जा कर के ऐड कर सकते हैं। लेकिन जो मैं आप, आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से हम कॉरस्पॉन्डेंस को फाइंड करना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो नेटफॉर्म्स का इस ईमेल आईडी से info at e dot netforms dot com से जितनी भी मेल आई होंगी, जैसे ही मैं इस मेल ईमेल्स पे क्लिक करूँगा ये सारी ईमेल्स एक साथ इकट्ठी हो जाएंगी। देखिए ये मैंने ईमेल्स पे क्लिक किया, जितने भी डील्स वाली मेल नेटफॉर्म से आई हैं वो सारी ईमेल यहाँ पे हमें शो हो गई हैं। तो अगर आप यहाँ पे ऊपर सर्च बार में देखेंगे तो from info at e dot netforms dot com और टू, यानी कि जो मेल हमें नेटफॉर्म से आई हैं वो और जो मेल हमने नेटफॉर्म्स को की हैं, दोनों ही सेंड एंड रिसीव, दोनों ही मेल जितनी भी कॉरस्पॉन्डेंस हुई है वो सारी यहाँ पे आ गई हैं। अब हम इसमें से किसी भी ईमेल को फाइंड आउट कर सकते हैं और ढूंढ सकते हैं कि डेट वाइज ये मेल कब आई थी। तो ये बहुत Easily तरीका है। इसमें अगर आप देखेंगे तो ये अलग से एक विंडो ओपन हो गई है जिसमें सिर्फ ये सारे मेल्स हैं। और इसके साथ साथ अगर हम इन सारे मेल्स को एक नेट फॉर्म्स का लेवल क्रिएट करते हैं और उसमें डाल देंगे तो नेक्स्ट टाइम से यहाँ पे जो इनबॉक्स है, इनबॉक्स के बगल में यहाँ पे नेट फॉर्म्स लिखा हुआ आ जाएगा और ये सारी ईमेल्स नेट फॉर्म्स के लेवल के अंडर में आ जाएंगी। तो किस तरह से ये करना है मैं बताता हूँ। यहाँ पे जो ये सेलेक्ट का ऑप्शन है इसको ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि ये सारी जो ईमेल्स हैं ये सारे नेट फॉर्म से आई हुई हैं। उसके बाद ये लेवल के ऑप्शन पे जाएंगे, एरो के निशान पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्रिएट ए न्यू लेवल। जैसे हम क्रिएट ए न्यू लेवल करेंगे यहाँ पे एक नया लेवल क्रिएट कर देंगे और यहाँ पे लिख देंगे नेट फॉर्म्स और क्रिएट ए लेवल। अब जैसे हमने इनको सबको सेलेक्ट किया और एक लेवल क्रिएट किया, वैसे ही ये सारे ईमेल्स क्या होगा नेट फॉर्म्स के लेवल के अंडर में आ गई हैं। यहाँ पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे net forms and five bracket में लिखा है। फाइव ब्रैकेट का मतलब है कि इनमें से जो सारी मेल्स हैं उनमें से हमने पांच मेल्स अभी तक ऐसी हैं जो कि पढ़ी नहीं है, रीड नहीं की हैं। तो इस तरह से हम किसी भी ईमेल को या किसी भी कॉरेस्पॉन्डेंस को सर्च कर सकते हैं जीमेल में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ नीचे दिए गए बटन पर सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह से जीमेल की टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि एडवांस हैं वो आपको देखने को मिलेगी। धन्यवाद।